क्या आपका वज़न एक जगह पे रुका हुआ है? क्या आप एक ऐसे पर्सन तो नहीं जो वेट लॉस के स्ट्रगल के शिकार हो चुके हैं? हाय एवरीवन, नमस्ते। मेरा नाम अनूप अग्रवाल है। मैं एक हेल्थ कोच हूँ और मैंने हज़ारों लोगों को मदद किया है उनके वेट लॉस के ट्रांसफॉर्मेशन के लिए। आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ पाँच सबसे बड़ी चुनौतियाँ जो सब वेट लॉस की स्ट्रगल में फेस करते हैं। इसमें नंबर वन पे जो आता है वो होता है विल पावर अपना बनाए रखना। दस में से तीन परसेंट ऐसे होते हैं वेट लॉस की जर्नी में जिनमें विल पावर की कमी होने की वजह से अपनी जर्नी को बीच में ही छोड़ देते हैं। विल पावर बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। इस चीज़ के लिए हमें निरंतर अपने एफर्ट जो है वो करते रहना पड़ता है। स्पेशली जब भी हम डिनर पार्टी में जाएँ या किन्हीं रिश्तेदारों के साथ में हम बैठे हैं, हम इमोशनल ईटिंग ना कर जाएँ या हाई कैलोरी फ़ूड टेबल में हो और उसका सेवन हम ना कर लें। वेट लॉस जर्नी आपका हर एक मोड़ पे पेशेंस का टेस्ट करता है। ये बात को हमें समझना होगा कि वेट लॉस करना कोई टी ट्वेंटी का मैच नहीं है, ये एक ग्रेजुअल में प्रोसेस होता है जिस चीज़ के लिए हमें निरंतर अपने एफर्ट लगाने होते हैं। नंबर टू, हेल्दी फ़ूड के चॉइसेस बनाना। जब हम वेट लॉस के जर्नी पर होते हैं तो अपने फेवरेट फ़ूड के स्वाद को इनकार करना और इसको एक्सेप्ट नहीं करना इस चीज़ के लिए बड़ा ही हिम्मत चाहिए होता है, लेकिन ये आपकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। हेल्दी फ़ूड ना सिर्फ हमें वेट लॉस के लिए हेल्प करता है बल्कि आगे चलकर वेट मैनेजमेंट के लिए एक हैबिट डेवलप करता है जो बहुत ज़रूरी है। नंबर थ्री, अपने भूख के ऊपर पर काबू नहीं कर पाना। वज़न घटाने के लिए भूख पर काबू होना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए हमें ये चेक करना बहुत आवश्यक है कि मेरे खाने में पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन हो और पर्याप्त मात्रा में फाइबर हो। जब मेरे खाने में पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन और फाइबर जाता है उससे मुझे बहुत बेहतर तरीके से सेटिस्फैक्शन होता है और जो एक्स्ट्रा क्रेविंग है या एक्स्ट्रा फूड खाने की इच्छा है उस चीज़ से मैं बचता हूँ। नंबर फोर्थ, एक बहुत बड़ा जो स्ट्रगल देखने में आता है वेट लॉस के जर्नी में वो होता है वेट लॉस का एक्सपेंस, वज़न घटाने से जुड़े हुए खर्च, चाहे वो जिम का खर्च हो, चाहे वो महँगे फ्रूट्स या वेजिटेबल का खर्च हो। इस चीज़ के लिए आपको ये चेक करना बहुत ज़रूरी है कि मैं क्या एक सही कोच और कम्युनिटी के साथ में हूँ जो मुझे बहुत अच्छे तरीके से मदद करे मेरे वेट लॉस के गोल को अचीव करने के लिए। और इसीलिए मैं आप सभी को पर्सनली इनवाइट करता हूँ मेरे दो दिन के लाइव वर्कशॉप में, ऑनलाइन वर्कशॉप में, जिसमें आपको इस स्ट्रगल से निकलने का मौका मिलेगा। नंबर फिफ्थ, एक्सरसाइज या वर्कआउट के लिए समय नहीं निकाल पाना। हमारे बिजी लाइफस्टाइल में एक्सरसाइज के लिए समय निकालना बहुत मुश्किल हो सकता है, लेकिन ये आपके लिए नंबर वन प्रायोरिटी होनी चाहिए। सुबह का समय हो या फिर शाम का समय हो, आपको अपने वॉकिंग, एक्सरसाइज या वर्कआउट के लिए समय निकालना बहुत ज़रूरी है। ये ना सिर्फ वेट लॉस के लिए मदद करेगा बल्कि हमारे बॉडी की एनर्जी लेवल को बढ़ाने में मदद करेगा।
वेट लॉस के दौरान जो मूड स्विंग्स होते हैं, पॉजिटिव मूड स्विंग रखने के लिए भी सपोर्ट करेगा। Thank you.